Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लेकर आई हूँ रक्षाबंधन स्पेशल sevai ki recipe. इसे घर पर बहुत ही आराम से बना सकते हो। मैंने इसे एक ख़ास ट्रिक के साथ बनाया है जिससे इसका जो टेक्सचर है ना बहुत ही Creamy और थिक बनता है और आपको इसे पकाने में ज़्यादा समय भी नहीं लगता है, फटाफट से बन जाती है। आप इसे इस रक्षाबंधन मेरे तरीके से बनाकर देखना, सभी आपकी तारीफ़ करेंगे। तो चलिए इस टेस्टी सेवई को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर ये मैंने पहले से तैयार करके रखा हुआ है। काजू, पिस्ता, बादाम लिए हैं जिसे मैंने इस तरीके से कट करके रखा हुआ है। ये काजू लिए हैं थोड़े से आठ से दस और इसे मैंने सोक करके रखा है और ये सोक करने के बाद में बहुत सॉफ्ट हो जाते हैं। और यहाँ मैंने केसर भिगो के रखा है। यहाँ मैंने गर्म पानी में केसर भिगोया है, इससे कलर ज़्यादा अच्छा आता है। वैसे आप चाहें तो दूध में भी कर सकते हैं। थोड़ी सी किशमिश है, थोड़ी सी चिरौंजी हमने ली है। आप अपनी पसंद से भी इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड और स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पर ये चाहिए हमें, इसे फैनी भी बोलते हैं, इसे सेमई भी बोलते हैं। आप किसी भी शॉप से इसे लेते हो ना अच्छे से, तो ये मेरे पास में घी वाली सेवई होती है, इसे आपको अलग से भूनने की ज़रूरत नहीं होती है। मार्केट में वो लंबी वाली भी मिलती हैं, बट आप चाहें तो ये ले सकते हैं और चाहें तो वैसे ही ले सकते हैं। उससे आपको हल्का सा भूनना पड़ता है। इसे हम हल्का सा तोड़ लेते हैं। आप इसको एकदम से ज़्यादा क्रश नहीं करना, हल्का सा इस तरीके से रहने देना। एक कढ़ाई लेनी है, कढ़ाई में आपको लेना है एक लीटर दूध। इसे आपको पहले बॉईल करना है। ये पहले से बॉईल है, बट प्रोसेस के लिए हमें फिर भी इसे एक बार बॉईल करना होता है। तो फ्लेम को स्टार्टिंग में आप मीडियम कर देना और इसको होने देना। बीच बीच में आप इसको चेक कर लेना। यहाँ पर एक जार लेना, इसमें डाल देना ये काजू, इसका पानी हटा दिया था, थोड़े से ही सेमी डाल देते हैं इसमें और थोड़ा सा ही आप इसमें नॉर्मल दूध डाल देना, ज़्यादा नहीं डालना है, तीन से चार चम्मच काफ़ी रहता है। और इसे आपको अच्छे से पीस कर तैयार करना है। तो ये पीस कर तैयार हो गया है। इससे होता क्या है, इससे सेवई में एक थिक और Creamy टेक्सचर आता है। और यहाँ पर दूध में उबाल आ गया है, गैस को कम कर देते हैं। और आसपास से इस तरीके से मलाई हो जाती है ना, हल्का सा आप इस तरीके से करोगे ना तो मलाई इसी में डिज़ोल्व हो जाती है। अब जो हमने काजू और सेवई का पेस्ट बना के रखा था ना, वो इसमें डाल देते हैं। धीमी गैस पर आप इसे बस पाँच मिनट तक पकाएं। और इस तरीके से काजू पीस के या फिर ये सेवई पीस के डालने से ना ये बिल्कुल भी नहीं फटता है। हाँ, डालने के बाद में इसको आप थोड़ा सा चला देना, क्योंकि इसका टेम्परेचर गर्म होता है ना, तो गुठलियाँ थोड़ा सा बनती है, बट वो थोड़ा सा आप करोगे ना साथ के साथ वो बिल्कुल भी नहीं बनेंगी। और आप इसे बीच बीच में चलाते हुए ज़्यादा नहीं, पाँच से सात मिनट तक पका लेना, उसमें ये हो जाता है, इसका टेक्सचर आने लगता है। चार से पाँच इलायची का पाउडर इसमें डाल देते हैं और ये केसर वाला पानी इसमें डाल देते हैं। देखिए, यदि आप केसर वाली नहीं बनाना चाहते हैं ना तो आप इसको बिल्कुल स्किप कर देना। अब ये सब चीज़ें हमने डाल दी है ना, तो आप इसको थोड़ी देर के लिए पकाना, जैसे मैंने बताया था पाँच मिनट ही करना है।
बीच बीच में चेक करते रहना ताकि वो बेस में लगे ना। यहाँ पर आप कुछ भी ले लेना, एक पैन छोटा सा, उसमें डाल देना आधा चम्मच जितना घी। और यहाँ पर जो हमने ड्राई फ्रूट्स कट करके रखे थे ना, वो इसमें डाल देते हैं। और इन ड्राई फ्रूट्स को आपको हल्का सा रोस्ट करना है, ज़्यादा नहीं करना है। इससे होता क्या है ना, एक तो टेक्सचर अच्छा आता है, दूसरा खाने में ना ये हल्का सा क्रंची रहती है। यदि आप ऐसे ही डाल दोगे ना, ड्राई फ्रूट्स थोड़ी देर बाद ना लूज़ होने लगते हैं, वो थोड़ा सा अच्छे नहीं लगते हैं। तो इससे हल्का सा इस तरीके से रोस्ट हो जाता है ना, तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पर इसका हल्का सा कलर चेंज होने लगा है। ज़्यादा नहीं करना, ज़्यादा करोगे ना तो बादाम हो या काजू हो, उसका टेस्ट कड़वा हो जाता है। तो इस तरीके से यहाँ पर ये तैयार हो गया है। और यहाँ पर ये भी हम चेक कर लेते हैं, इससे भी पाँच मिनट हो गए हैं। और अब इसमें हम चीनी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ली है 200 ग्राम चीनी। मीठा अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकती है, ठीक रहता है, बहुत ज़्यादा भी नहीं है, बहुत कम भी नहीं रहता है। अब चीनी डालने के बाद में आपको लगेगा ये थोड़ा सा पतला होने लगता है, बट थोड़ी देर में ये ठीक हो जाता है। तो आप सबसे पहले चीनी को मेल्ट होने देना और लो फ्लेम रखना। तो यहाँ पर ये इस तरीके से मलाई आ जाती है, मिक्स कर देना, वो उसी में डिज़ोल्व हो जाएगी और इससे भी एक थिक टेक्सचर आता है। चीनी मेल्ट होने के बाद में दो मिनट के लिए पकाया था। उसके बाद में हम ये हमारी सेवई डाल देते हैं। सेवई डालने के बाद में इसको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं होती है, सेवई बहुत ही जल्दी हो जाती है। नॉर्मल में जैसे आप चावल की या साबूदाने की खीर बनाते हो ना, उससे ये बहुत ही जल्दी बन जाती है। और जो तरीका मैंने बताया है ना, उससे इसका टेक्सचर और टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो सेवई होने देते हैं पाँच मिनट के लिए और लो फ्लेम पर। तो यहाँ पर ये देखिए, ये इस तरीके से हो जाए ना तो ये बनकर तैयार हो जाती है। बट अभी फ्लेम लो रखना। अब इसमें हम डालेंगे हमारे ड्राई फ्रूट्स जो हमने रोस्ट करके रखे हैं। तो यहाँ पर थोड़े से हम लास्ट में रख लेंगे गार्निशिंग के लिए। आप इसको थोड़ा सा ठंडा होने देना है, चिरौंजी डाल देना। जो किशमिश बची है ना, उसे आप कभी भी किसी की भी खीर बनाते हो ना, गरम में कभी नहीं डालना, खीर फट जाती है किशमिश डालने से गरम खीर में। तो इसे हल्का सा ठंडा होने देना, पाँच सात मिनट रुक जाना। गैस को तो हमने बंद कर दिया है। तो यहाँ पर हमारे पाँच मिनट हो गए हैं। उसके बाद में हम ये डाल देते हैं लास्ट में इसमें एक किशमिश। किशमिश बहुत ही जल्दी हो जाती है, ये इतना गर्म तो होती है कि किशमिश इसमें ही फूल जाती है। फिर बाद में आप इसे गर्म भी करें ना तो नहीं फटती है, वरना ज़्यादा तेज़ गर्म में कभी भी किशमिश नहीं डालनी चाहिए। तो यहाँ पर ये सेवी बनकर तैयार हो गई है। सर्व कर लेते हैं हम इसे।
आप इसका कलर देख सकते हैं, आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं और टेस्ट तो आप बनाओगे ना, आप कमेंट करके खुद ही बताओगे कि बहुत ही टेस्टी बनती है। लास्ट में डाल देते हैं थोड़ा सा ये ड्राई फ्रूट्स गार्निशिंग के लिए। तो यहाँ पर तैयार हो गई है हमारी रक्षाबंधन स्पेशल sevai ki kheer. कई लोग इसको फैनी भी बोलते हैं, सेमी भी बोलते हैं और रक्षाबंधन पर तो ये स्पेशली बनती है। तो आप इस रक्षाबंधन इस ट्रिक से अपने घर पर खीर ज़रूर बनाना। और ठंडा होने के बाद में यदि ठीक हो जाए ना थोड़ा बहुत तो दूध ऐड कर सकते हो, बाकी जैसे भी है ना ये वैसे ही रहती है। पसंद आए तो लाइक शेयर कर देना। Thank you.